Hey there, how are you all? I hope you all will be fine. आज मैं फिर आपके लिए लेकर आई हूं एक इंपॉर्टेंट वीडियो। जी हाँ, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं डिफरेंट use of there, यानी कि there के अलग-अलग यूसेजेस। तो आइए देखते हैं इस वीडियो में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी को इंतजार नहीं करना चाहिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, there यानी कि T H E R E, ये जो there word होता है इसकी हिंदी मीनिंग होती है वहाँ। और वहाँ आप सभी को मालूम है किसी स्थान, किसी प्लेस की हम बात कर रहे होते हैं। english grammar में पार्ट्स ऑफ स्पीच के अंतर्गत there का use as a pronoun, as an adjective, as an adverb या फिर एज एन इंटरजेक्शन किया जा सकता है। यानी there word तो एक है, लेकिन इसके यूसेजेस बहुत सारे हैं, डिफरेंट डिफरेंट हैं। डोंट वरी, सारे यूसेजेस के बारे में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से हम there का यूज़ करते हैं। आइए पहले कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। सेंटेंस आपके सामने है, the lots of books are kept on there, यानी कि बहुत सारी किताबें वहां पर रखी हुई हैं। अब आप यहाँ पर देख पा रहे हैं हमने there word का यूज़ किया है। जी हाँ, यहाँ पर there का यूज़ किया गया है प्लेस के लिए, लोकेशन के लिए, क्योंकि यह वर्ड यहाँ पर बता रहा है कि जो किताबें हैं वो कहाँ रखी हुई हैं। आइए दोस्तों एक और एग्जाम्पल देखते हैं। सेंटेंस आपके सामने है, the mobile phone is over there on the couch, यानी मोबाइल फ़ोन वहाँ सोफे पर है। अब इस सेंटेंस में फिर से हम लोकेशन बता रहे हैं, यानी स्थान की तरफ इंडिकेशन दे रहे हैं, जिसके लिए हमने यहाँ there word का यूज़ किया है। लेकिन आप देख पा रहे होंगे there word से पहले ओवर भी लगाया गया है, तो इसे देखकर आप बिल्कुल Confuse मत होइएगा, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि स्टैंडर्ड इंग्लिश में यानी जो फॉरेनर्स होते हैं वो ओवर there word का यूज़ कर लेते हैं, वहाँ पर ओवर का कोई मतलब नहीं होता है। तो इस तरह से इन दोनों ही सेंटेंसेस में प्लेस और लोकेशन को दिखाने के लिए वहाँ के अर्थ में there word का यूज़ किया गया है। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि there word का यूज़ हमेशा हम वहाँ के अर्थ में नहीं करते हैं, यानी कि प्लेस और लोकेशन को दिखाने के लिए। इसका use as a silent element भी किया जाता है सेंटेंसेस में, यानी यह सेंटेंस में तो होगा लेकिन उसका वहाँ पर कोई अर्थ नहीं होगा। तो आइए दोस्तों इसे हम कुछ एग्जाम्पल्स से समझ लेते हैं। सेंटेंस आपके सामने है, there are so many shops in this little village, यानी इस छोटे से गांव में बहुत सारी दुकानें हैं। आप देख पा रहे हैं सेंटेंस में स्टार्टिंग में ही मैंने यहाँ पर there word का यूज़ कर दिया है, लेकिन यदि हम सेंटेंस की मीनिंग को देखें कि इस छोटे से गांव में बहुत सारी दुकानें हैं, तो आप देख पा रहे होंगे कि इस सेंटेंस में कहीं पर भी वहाँ का जिक्र नहीं हुआ है, यानी हमने यहाँ पर there word का use as a silent element किया है। आप कह सकते हैं कि यह as a dummy subject है जो केवल सपोर्ट के लिए लगाया जाता है सेंटेंसेस में।
दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ज़रूरी हो there word लगाना। आप इसके बिना भी इसी सेंटेंस को बना सकते हैं, जैसे so many shops are in this little village. आप देख पा रहे हैं यहाँ पर हमने there word का यूज़ नहीं किया है और सेंटेंस की मीनिंग भी सेम है। तो दोस्तों, इसका मतलब ये है कि there एक साइलेंट एलिमेंट की तरह भी सेंटेंसेस में यूज़ किया जा सकता है, क्योंकि यदि आप इसे सेंटेंस में यूज़ कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं तो भी उस सेंटेंस की मीनिंग में कोई चेंजेस नहीं आता है, जैसा कि अभी मैंने आपको एग्जाम्पल में बताया। ध्यान रहे दोस्तों, जब हम there word का यूज़ वहाँ के अर्थ में करते हैं तब इसे as a silent element use नहीं किया जाता है, ये आपको नोट डाउन करके रखना है। अब यहाँ पर हम there word का यूज़ सेंटेंस के स्टार्टिंग में कर रहे थे। ज़रूरी नहीं है कि इसे सेंटेंस के स्टार्टिंग में ही लगाया जाए, इसे आप सेंटेंस के मिडिल में भी लगा सकते हैं, लेकिन ये सिचुएशन तभी आएगी जब सेंटेंस का जो ऑब्जेक्ट होगा वो प्रपोजिशन से शुरू हुआ होगा। अब इस सेंटेंस में आप देख पा रहे हैं जो ऑब्जेक्टिव फ्रेज है, यानी कि इन दिस लिटिल विलेज, ये स्टार्ट हो रहा है इन प्रपोजिशन से। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे कि there word को इनसे पहले लगा देंगे। देखते हैं sentence, so many shops are there in this little village. तो जैसा कि आप इस सेंटेंस में देख पा रहे हैं दोस्तों, मैंने यहाँ पर there word का यूज़ मिडिल में कर दिया है और मिडिल में यूज़ किए जाने के बावजूद भी इस सेंटेंस की मीनिंग में कोई डिफरेंस नहीं आया है, यानी कि अभी भी इस सेंटेंस की मीनिंग है इस छोटे से गांव में बहुत सारी दुकानें हैं। तो इस तरह से दोस्तों हम there word का यूज़ सेंटेंस की स्टार्टिंग में और सेंटेंस के मिडिल में एज अ साइलेंट एलिमेंट कर सकते हैं। ध्यान रहे, जब हम there word का यूज़ सेंटेंस के मिडिल में कर रहे हैं तो आपको ये ध्यान देना है कि सेंटेंस का ऑब्जेक्ट हमेशा प्रपोजिशन से स्टार्ट हुआ होना चाहिए, क्योंकि हम प्रपोजिशन से पहले ही सेंटेंस में there word का यूज़ कर पाएंगे। आइए दोस्तों एक और डिफरेंट सेंटेंस देख लेते हैं। There is no hope. यहाँ पर इस सेंटेंस की मीनिंग है कोई आशा नहीं है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर there word तो ज़रूर लगा है, लेकिन इसकी मीनिंग वहाँ बिल्कुल भी नहीं है। सेंटेंस के सपोर्ट के लिए हमने यहाँ पर there word का यूज़ सेंटेंस के स्टार्टिंग में किया है एज अ साइलेंट एलिमेंट। यदि आप इस सेंटेंस को कुछ इस तरह से बोलें बिना there के यूज़ किए हुए, जैसे नो होप is, तो यह सेंटेंस आपको कुछ अधूरा सा, कुछ इनकम्प्लीट लगेगा। तो इसका मतलब यह है कि सेंटेंस को कंप्लीट करने के लिए भी हम there word का use as a silent element sentence में कर देते हैं। सो I hope दोस्तों यहाँ तक आपके समझ में आ गया होगा कि किस तरह से हम there word का use as a silent element करते हैं। अब मैं आपको बताऊंगी as a parts of speech किस तरह से there word का यूज़ सेंटेंसेस में किया जाता है, यानी हम सेंटेंसेस में as a pronoun, as an adjective, as an adverb और एज एन इंटरजेक्शन भी सेंटेंस में there word का यूज़ कर सकते हैं। चलिए देखते हैं।
यहाँ पर मैंने कुछ छोटे सेंटेंसेस भी यूज़ किए हैं, जैसे हाई there. इस सेंटेंस में देखिए there word का यूज़ हुआ है और एक्सक्लेमेशन मार्क भी लगा हुआ है। इस तरीके के सेंटेंस अक्सर किसी को ग्रीट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। इसी तरह से एक और सेंटेंस है हे there. जी हाँ, यहाँ पर भी मैंने there word का यूज़ किया है, एक्सक्लेमेशन मार्क लगा हुआ है। दोस्तों अब आते हैं मेन बात पर। आपको लग रहा होगा कि यहाँ पर there word का यूज़ कैसे किया गया है, क्या यहाँ पर इसका अर्थ वहाँ है? जी नहीं, यहाँ पर there word का यूज़ वहाँ के अर्थ में बिल्कुल नहीं किया गया है और ना ही यहाँ पर यह एक साइलेंट एलिमेंट है। तो फिर क्या है? जी हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगी, समटाइम्स there word का यूज़ सेंटेंसेस में as a parts of speech भी कर लिया जाता है। अब यहाँ पर इन दोनों सेंटेंस में there word कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच है, तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। तो दोस्तों इन दोनों ही सेंटेंसेस में there word का यूज एज अ प्रोनाउन किया गया है। अब आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि मैम हमने कैसे पहचाना कि ये there pronoun word है। चलिए मैं आपको समझा देती हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ध्यान से समझना है। आप देख पा रहे हैं hi there and hey there. इसका मतलब ये है कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में हम किसी पर्सन को या फिर एक से अधिक पर्सन्स को ग्रीट कर रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि पर्सन्स नाउन कहलाएगा और नाउन के प्लेस पर जो वर्ड यूज किए जाएंगे वे कहलाते हैं प्रोनाउन। That means यहां पर जो there use किया गया है वो है प्रोनाउन। उम्मीद करती हूँ दोस्तों यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरह से सेंटेंसेस में there को एज अ प्रोनाउन यूज किया जाता है। चलिए अब देखते हैं अगला सेंटेंस आपके सामने है। Look at that cat there below the chair, यानी कुर्सी के नीचे उस बिल्ली को देखो। अब इस सेंटेंस में आप देख पा रहे हैं फिर से हमने there word का यूज किया है, लेकिन यहां पर there word का यूज वहां के अर्थ में नहीं किया गया है। कह सकते हैं कि यहां पर इसे as a silent element use किया गया है, लेकिन यह एक पार्ट ऑफ स्पीच है। चलिए पहले एक और सेंटेंस देख लेते हैं, फिर मैं आपको डिस्क्रिप्शन बताती हूँ। She is there to reply any questions. और यहां पर इस सेंटेंस का मतलब है वह किसी भी प्रश्न का उत्तर देने के लिए है। अब इस सेंटेंस में भी हमने there word का यूज किया है। जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूं कि इन दोनों ही सेंटेंसेस में there word का यूज वहां के अर्थ में बिल्कुल नहीं किया गया है। यहां पर कह सकते हैं कि ये there word as a silent element use हुआ है, लेकिन यदि हम पार्ट्स ऑफ स्पीच की बात करें तो यहां पर there word as an adjective use हुआ है। अब फिर से वही क्वेश्चन उठता है कि हमने कैसे आइडेंटिफाई किया कि यहां पर there word as an adjective है। चलिए इसे भी जान लीजिए। दोस्तों यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात, यदि आप there word के डिफरेंट यूसेजेस को सीखना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको पार्ट्स ऑफ स्पीच की नॉलेज होना ज़रूरी है, क्योंकि तभी आप समझ पाएंगे कि there word का यूज सेंटेंसेस में कैसे कैसे किया जाता है। तो यहाँ पर मैं यह मानकर चल रही हूँ कि आप सभी को मालूम है एडजेक्टिव क्या होता है, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ इन शॉर्ट। एडजेक्टिव ऐसे वर्ड्स होते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन को डिस्क्राइब करते हैं। यदि सिंपल लैंग्वेज में बोले तो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बतलाते हैं। ऑलराइट, अब दोस्तों यहाँ पर स्काई ब्लू कलर से लिखे हुए सेंटेंस को ध्यान से देखिए। Look at that cat there below the chair. यहाँ पर there word का यूज कैट नाम के नाउन के बाद किया गया है, ठीक है। कैट यहाँ पर एक नाउन है जिसके बाद हमने there word का यूज किया है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि there word का यूज कैट को डिस्क्राइब करने के लिए ही किया गया है, यानी उस पर स्ट्रेस डालने के लिए, इसीलिए यहाँ पर यूज हुआ there एक एडजेक्टिव है। इसी तरह से सेकेंड सेंटेंस में जो कि पिंक कलर में है, she is there to reply any questions. तो यहाँ पर भी there word का यूज आप देख पा रहे हैं प्रोनाउन वर्ड के बाद किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रोनाउन वर्ड she के बारे में डिस्क्राइब किया जा रहा है there word के थ्रू, यानी यहाँ पर she pronoun word पर स्ट्रेस डालने के लिए, उसे एम्फोसाइज करने के लिए there word का यूज किया गया है। तो इस तरह से इन दोनों ही सेंटेंसेस में there word as an adjective use हुआ है। सो आई होप आप सभी के समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से हम there word का यूज एज एन एडजेक्टिव करते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं अगला सेंटेंस एग्जाम्पल में कौन सा है जिसमें हम पार्ट्स ऑफ स्पीच को यूज करेंगे there के थ्रू। तो सेंटेंस है प्लीज सिट ओवर there, कृपया वहां बैठ जाइए। अब यहाँ पर सेंटेंस में हमने there word का यूज किया है, लेकिन इससे पहले ओवर लगाया है। यह ओवर यहाँ पर क्यों लगाया गया है इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी, लेकिन इससे पहले हम देख लेते हैं एक और सेंटेंस जो कि नेक्स्ट स्लाइड में है। तो सेंटेंस है we went there after office, यानी हम वहां ऑफिस के बाद गए। इस सेंटेंस में भी हमने there word का यूज किया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो आइए दोस्तों समझ लेते हैं कि जो मैंने सेंटेंस अभी आपको बताए हैं इनमें there word का यूज कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच के रूप में हुआ है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले बैक स्लाइड में जाना होगा। तो ये रही बैक स्लाइड का पेज। यहाँ पर मैंने आपको सेंटेंस बताया था प्लीज सिट ओवर there, यानी कृपया वहां पर बैठ जाइए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमने there के साथ ओवर लगाया है। वैसे तो ओवर एक एडवर्ब होता है, लेकिन यहाँ पर ओवर वर्ड का यूज एक साइलेंट एलिमेंट की तरह किया गया है जो केवल सपोर्ट के लिए लगाया गया है, जिसका यहाँ पर कोई मतलब नहीं निकलेगा, ठीक है। अक्सर देखा यह गया है कि जो फॉरेनर्स होते हैं वो हमेशा there के साथ ओवर को यूज कर लेते हैं, तो थोड़ा इंग्लिश स्टैंडर्ड बढ़ जाता है, इसीलिए ओवर यहाँ पर लगाया गया है। तो ये यहाँ पर कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है कि ओवर का use as a silent element use किया गया है, लेकिन there word का यूज यहाँ पर साइलेंट एलिमेंट के रूप में नहीं हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पर there word as an adverb use हुआ है, वो इसलिए क्योंकि सेंटेंस में आई हुई वर्ब जो कि सिट है यानी कि बैठना, इसे यह मॉडिफाई कर रहा है, डिस्क्राइब कर रहा है। एंड I hope so आप सभी को पता होगा कि ऐसे वर्ड्स जो किसी वर्ब को मॉडिफाई करते हैं या डिस्क्राइब करते हैं वे कहलाते हैं एडवर्ब। तो इसलिए यहाँ पर there word एक एडवर्ब है। So friends let's come back to the next slide, जहां पर हमने सेकंड सेंटेंस को देखा था।
We went there after office. यहाँ पर आप देख पा रहे हैं वेंट एक वर्ब है जिसके बाद हमने there word का यूज़ किया है। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर there word went नाम की इस वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, इसलिए इस सेंटेंस में भी यह एक एडवर्ब की तरह यूज़ हुआ है। तो इस तरह से इन दोनों ही सेंटेंसेस में there word as an adverb use हुआ है, जिसमें पहले वाले सेंटेंस में there sit verb को मॉडिफाई कर रहा था और इस सेकंड सेंटेंस में यह वेंट नाम की वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है। आशा करती हूँ दोस्तों कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। चलिए अब लास्ट सेंटेंसेस देख लेते हैं जिनमें मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच यूज हुआ है। सेंटेंस है there it's final. दोस्तों यहाँ पर इस छोटे से सेंटेंस में भी मैंने there word का यूज किया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। स्टार्टिंग में ही there word लगा दिया गया है और लास्ट में लगा हुआ है एक्सक्लेमेशन मार्क। आइए देखते हैं एक और sentence, oh there we won the match. यहाँ पर भी हमने एक्सक्लेमेशन मार्क के साथ there word का यूज किया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो इन दोनों ही सेंटेंसेस में ये जो there word use हुआ है वो यूज हुआ है एज एन इंटरजेक्शन। अब यहाँ पर there word का यूज हमने एज एन इंटरजेक्शन किया है, इसे हमने कैसे आइडेंटिफाई किया, आइए इसे जान लेते हैं। I hope आप सभी को पता होगा कि इंटरजेक्शन ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनके थ्रू सडन फीलिंग को एक्सप्रेस किया जाता है और इन वर्ड्स के यूज के लिए एक्सक्लेमेशन मार्क्स भी लगाए जाते हैं, जैसा कि आप एग्जाम्पल्स में देख रहे हैं। इन दोनों ही सेंटेंसेस को आप ध्यान से देखिए। इन दोनों ही सेंटेंसेस में there word का यूज वहां के अर्थ में बिल्कुल नहीं किया गया है। आप कह सकते हैं कि इसे as a silent element use किया गया है, लेकिन यहाँ पर ये दोनों ही there word as an interjection use हुए हैं। फर्स्ट जो सेंटेंस आप देख रहे हैं पर्पल कलर में, there it's final, तो यहाँ पर there जो है वो एक तरह का सेटिस्फैक्शन, एक तरह का रिलीफ एक्सप्रेस कर रहा है, क्योंकि कोई चीज़ है जो फाइनल हो चुकी है, जिसके लिए हम बोल रहे हैं it's final, यानी कि अब यह अंतिम है। तो यहाँ पर हम एक तरह से सेटिस्फैक्शन, रिलीफ को एक्सप्रेस करने के लिए there word को यूज कर रहे हैं। इसी तरह से सेकंड सेंटेंस में जो कि है oh there we won the match, यहाँ पर खुशी मनाई जा रही है। जी हाँ, यहाँ पर हैप्पीनेस है, तो हैप्पीनेस को व्यक्त करने के लिए हमने यहाँ there word का यूज किया है, तो इसीलिए यहाँ पर यूज हुआ there भी एक इंटरजेक्शन वर्ड है। तो इस तरह से दोस्तों there word का यूज डिफरेंट डिफरेंट एक्सप्रेशंस के लिए भी सेंटेंसेस में किया जा सकता है, जिसे हम कहते हैं इंटरजेक्शन। तो दोस्तों ये तो था पूरा वीडियो। आशा करती हूँ आप सभी को समझ में आया होगा कि किस तरीके से हम there word का यूज डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में कर सकते हैं, यानी इसके बहुत सारे यूसेजेस होते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। अपने दोस्तों के बीच में इसे शेयर कीजिए और मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Take care, bye bye.